शेमद हुम्रेमेडी इसमें यह आपका स्वावत है और हम आपको बताएंगे अर्जुन की छाल के क्या-क्या फाइदे होते हैं एक चीज़ हम आपको बता देते हैं कि अर्जुन का छाल होता है हमारे हिर्दय के लिए बहुत अच्छा होता है अपक्या हिर्दय हो या तूटी हुई हड्डिया अर्जुन की छाल इन दोनों चीज़ें में बहुत जादा फाइदे मन होता है और भी आरिवेदिक दून होते हैं तो अर्जुन का व्रिच जिसे भारत में काहु के नाम से भी जाना जाता है या स्वाद में कसैला होता है या बहुत से असिदियों गुनों से परिपूर्ण होता है अर्जुन की छाल, फिर्दय रोग, उच्छ रक्तचाप, पत्री तब अस्थमा जैसे रोग में अत्यंत कारगर सावित होता है अर्जुन की छाल में बहुत मात्रा में कैल्सियम पाए जाता है जो हड़ियों के लिए बहुत फाइदे मन होता है तो चलिए हम आपको कुछ फाइदे बताते हैं अर्जुन के वरिप्च के कुछ बहुमुल उप्योग, कुछ और सिधिये गुन बताएंगे अर्जुन की छाल हिदय के लिए शक्ति वर्दक का काम करती है चाल के मोटे भाग को दूद के साथ मिलाकर काड़ा बनाईए इसे सुबह खाली पे नियमित रूप से सेवन करें या फिर एक से दो ग्राम चाल का चुड़ दूद और गुड़ के साथ मिलाकर खाएं आपको लाब मिलेगा ही मिलेगा अरजुन की चाल का काड़ा बनाकर पीने से डाइरिया ज्यता पेचिस जैसे बिमारियों में फायदा होता है अरजुन की चाल के चुड़न का नियमित इस्तमाल करने से पत्री छोटे छोटे टुकुडों में तूटकर पूरी तरह से खत्म हो जाते हैं अर्जुन की ताजा पक्तियों का रस निकाल कर कान में डालने से कान के दर्द में राद मिलता है तता अर्जुन की छाल के भस्व बिक्छु के डंक में भी असरकारक होता है अर्जुन की चाल का चुड़न शेहद के साथ मिलाकर लेने पर तूटी भी हड्डियों में फिर से मजबूती आयाती है अर्जुन की चाल से तुच्चा समंधी विकार दूर हो जाते हैं चाल के चुड़न को शेहद में मिलाकर प्रभावी जगह पर लगाने से और भी जादा फायदे होते हैं यह मुहासे के लिए भी उप्यूगी होता है इसके लावा चक्कराना, अनिद्रा, हकावट जाता मन एकारणा होने जैसे परिस्थितियों में भी अर्जुन की चाल से निज़ात पाई जा सकती है यूरीन में रुकावट होने पर अर्जुन की चाल को दो कब पानी में डाल कर उबाली ज़िए जब पानी आधा हो जाए तो इस पानी को च्छान कर पी जाए समयस्या दूर होने तक प्रती दिन एक बारिस का सेवन दीजिए तो धन्यवाद आप हमाने चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए धन्यवाद